Hello everyone, सो आज हम इस वीडियो के अंदर समझेंगे ब्रशेस के रिगार्डिंग, ठीक है। तो ब्रशेस क्या होता है सिंपल, वैसे तो बहुत ही सिंपल सा यहाँ पे टॉपिक है, लेकिन इसकी प्रॉपर्टीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर ये सेम प्रॉपर्टीज़ आपको बाकी टूल्स के अंदर भी यूज़ करने को मिलेंगी, ठीक है। तो करना क्या है, यहाँ पे हम इसके रिगार्डिंग प्रॉपर्टीज़ भी समझेंगे। अभी तक मैंने आपको बाकी टूल्स के रिगार्डिंग प्रॉपर्टी इतनी डेप्थ में नहीं बताई है, लेकिन इसकी प्रॉपर्टीज़ मैं आपको यहाँ पर समझाने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने brush tool ले लिया है सिंपल इस तरीके से, और यहाँ पर ब्रश का मतलब क्या है, सिंपल इस तरीके से ब्रश यहाँ पे यूज करना, यहाँ पे माउस के थ्रू ये कलर फिल करता है आपके लेयर के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये कलर कौन सा पिक करता है आपका, यहाँ पर फोरग्राउंड कलर यहाँ से पिक करता है। अगर आपने फोरग्राउंड कलर रखा हुआ है रेड कलर में, तो यहाँ पर ये पेंट करेगा रेड कलर में ही, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसकी प्रॉपर्टीज के रिगार्डिंग। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिलता है इसका साइज, ठीक है। अगर आप चाहते हैं ब्रश का साइज थोड़ा सा ज़्यादा हो तो यहाँ से आप साइज को भी इंक्रीज कर सकते हो इस तरीके से। ये पहला बाय डिफॉल्ट इसका साइज था और ये हमने यहाँ पर इसका साइज इंक्रीज कर दिया। अब मैं दोबारा यहाँ पे जाता हूँ। अब यहाँ पे क्या है, इसकी हार्डनेस, जब यहाँ पर देख रहे हो यहाँ पर जो इसके एजेस हैं बहुत ही यहाँ पर ब्लरी ब्लरी यहाँ पे एजेस आपको देखने को मिल रहे हैं। अगर मैं यहाँ पे इसकी हार्डनेस कर देता हूँ हंड्रेड परसेंट तो यहाँ पर आपको बहुत ही हार्ड एज देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये होता है हार्डनेस का काम। अगर आप यहाँ पे चाहते हो थोड़ा सा यहाँ पे स्मूथ रहे तो यहाँ पे इसको आप सेवेंटी फाइव के अप्रॉक्स रख सकते हो, तो इस तरीके से वर्क करेगा। या आपकी रिक्वायरमेंट के ऊपर है आपको किस तरीके का रिजल्ट चाहिए, ठीक है। तो फिलहाल मैं यहाँ पे इसको हटा देता हूँ, कंट्रोल जेड कर देता हूँ। Then उसके बाद क्या है, यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आपको बहुत सारे स्ट्रोक्स दिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ ये वाले पोर्शन भी देखने को मिल रहे होंगे जिसके अंदर क्या है, ग्रुप बने हुए हैं। अगर आप क्लिक करते हो आपको यहाँ पर कुछ स्ट्रोक देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ पर ये चीज़ें नहीं दिख रही होंगी तो आप क्या करना है, यहाँ पे सिंपल सेटिंग का एक आइकन दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करो और उसके बाद यहाँ पर ब्रश स्ट्रोक पे क्लिक कर देना, ठीक है। आपको ये स्ट्रोक्स दिख जाएंगी। Then इसके बाद क्या है, यहाँ पर अगर मैं चाहता हूँ कोई और स्ट्रोक लेना, फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ ये जैसे कि चौक की तरह ही चल रहा है, मैं यहाँ पे ये वाला पैटर्न यूज करना चाहता हूँ, मैं इस पर सिंपल क्लिक कर दूंगा और इसके बाद मैं इसको भी इस तरीके से यूज कर सकता हूँ, ठीक है। तो बहुत सारे टाइप्स है इसके अंदर। कुछ ज़्यादातर ब्रशेज यहाँ पर फोरग्राउंड कलर के बेस पे ही चलते हैं, लेकिन कुछ ब्रशेज ऐसे भी हैं जो कि बैकग्राउंड बेस पे भी चलते हैं, मतलब फोरग्राउंड का भी यूज करते हैं और बैकग्राउंड का भी यूज करते हैं। ओके, सो फिलहाल इस तरीके से हम यहाँ पे कोई भी पैटर्न चेंज कर सकते हैं किसी भी ब्रश का। फिर हम बात करते हैं अब आगे की तरफ, यहाँ पर आ, ये है आपके कलर मोड्स, ठीक है। वैसे कलर मोड्स को हम और डेप्थ में समझेंगे इसके अंदर, लेयर पार्ट के अंदर यहाँ भी आपके कलर मोड्स होते हैं। फिलहाल इसके अंदर कलर मोड्स क्या है, जैसे कि यहाँ पे मैं कुछ ड्रॉ करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर एक सेक्शन ड्रॉ किया, एक रेक्टेंगुलर सेक्शन, और यहाँ पे मैं कलर फिल कर देता हूँ, एडिट फिल, और यहाँ पे मैं कलर फिल कर देता हूँ रेड या फिर आ, कोई भी सिमिलर कलर, और wait a second, colour, फिल, एंड यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ कलर और यहाँ पे मैं एक ब्लू कलर यहाँ पे फिल कर देता हूँ इस तरीके से। क्लियर। कंट्रोल डी करता हूँ सिलेक्शन हटाने हटाने के लिए। और इसके बाद यहाँ पे क्या है, सिंपल मैं जाता हूँ ब्रश के अंदर और इसके बाद यहाँ पे मैं मोड सेलेक्ट करता हूँ। फिलहाल मैं यहाँ पे नॉर्मल रखता हूँ, नॉर्मल यहाँ पे ब्रश का, और यहाँ पे जो ब्रश का स्ट्रोक है उसको भी मैं यहाँ पे नॉर्मल रख लेता हूँ ताकि आपको बेटर समझ में आए, ठीक है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, तो इस तरीके से ये कुछ चल रहा है इसके ऊपर, ठीक है। अगर मैं कलर चेंज कर देता हूँ तो आपको यहाँ पर अच्छे तरीके से देखने को मिलेगा। मैं ओके करता हूँ और कुछ इस वे में ये कलर यहाँ पे इसके ऊपर प्रिंट कर रहा है, जैसे कि नॉर्मली आपका करता है, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कंट्रोल जेड करके यहाँ पे कलर मोड चेंज कर देता हूँ, यहाँ पे वैसे बहुत सारे मोड्स हैं, मैं हर एक को सम, नहीं समझाने वाला, आप यहाँ पे क्लिक करके खुद से देख सकते हो कि हर एक कलर मोड में आपको कैसा इफेक्ट देखने को मिलता है। बेसिकली इफेक्ट अप्लाई करने के लिए मैं यहाँ पे करता हूँ फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर ओवरले, ठीक है, और ओवरले कुछ इस तरीके से वर्क करता है, देखो, ठीक है। तो ये कलर रेड ही है, लेकिन यहाँ पर क्या कर रहा है, यहाँ पर उसके ऊपर अलग तरीके से यहाँ पे बिहेव कर रहा है। अगर मैंने यहाँ पे ओवरले की जगह यहाँ पे सिलेक्ट किया बिहाइंड, तो यहाँ पे क्या करेगा, ये बाकी कलर्स के पीछे की तरफ यहाँ पे अप्लाई होगा, ठीक है। वेट अ सेकेंड, बिहाइंड यहाँ पे ऑप्शन अभी अवेलेबल नहीं है, तो मैं यहाँ पे करता हूँ डार्कन, डार्कन कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ये जस्ट यहाँ पर इसने चेंज कर लिया अपने इफेक्ट को। तो इस तरीके से आप बहुत सारे इफेक्ट्स को यहाँ पे यूज कर सकते हो, ठीक है। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे नॉर्मल रख देता हूँ, ठीक है। Then इसके बाद क्या है, यहाँ पर है ओपेसिटी। ओपेसिटी होता है कि आपको यहाँ पर अपना ब्रश कितना डार्क यूज करना है, कितना लाइट यूज करना है, मतलब उसका जो एक फेड अमाउंट होता है ना, वो चीज़। अगर मैं यहाँ पे नॉर्मली यूज करता हूँ तो आपका ब्रश कुछ ऐसा चलता है, है ना। अगर यहाँ पे यूज करता हूँ ओपेसिटी अप्रॉक्स, इसके मैं कर देता हूँ ओपेसिटी। पहले मैं बाकी जो मैंने अभी काम किया है मैं उसको रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। Then इसके बाद मैं यहाँ पे कंट्रोल डी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, नॉर्मली आपका ब्रश इस तरीके से चलता है, ठीक है। ओपेसिटी मैंने कम कर दिया यहाँ पे, ओपेसिटी हंड्रेड रखते हैं, बाय डिफॉल्ट भी आपका हंड्रेड रहेगा। नॉर्मली आपका ब्रश कुछ इस तरीके से चलता है। अगर मैंने ड्रॉ किया है तो यहाँ पर जो येलो ब्लू कलर का इसके पीछे रेक्टेंगुलर शेप था वो यहाँ पर हाइड हो गया है, ठीक है। लेकिन अगर मैंने इसका फेड अमाउंट कर दिया कम, मैंने यहाँ पे कर दिया इसको फिफ्टी परसेंट, तो आपको अगर मैं दोबारा ब्रश यूज करता हूँ तो आपको इसके बैकग्राउंड में कौन सा ऑब्जेक्ट है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर क्या है, इसका जो अमाउंट है कलर करने का वो हमने यहाँ पर इसके अंदर कम कर दिया है, ठीक है। या फिर आप बोल सकते हो हमने ट्रांसपेरेंसी इसकी इंक्रीज कर दी है। अगर हम इसको और ओपेसिटी डिक्रीज कर देंगे, यहाँ पे मैंने क्या किया थर्टीन परसेंट, यहाँ पे देखिए आपकी ओपेसिटी और डिक्रीज हो गई। तो कुछ इस तरीके से आपकी ओपेसिटी यहाँ पे वर्क करती है। Then इसके बाद क्या है, यहाँ पे आपका फ्लो। फ्लो को समझाने के लिए एक बहुत ही बेस्ट तरीका है, मैं इसको हटाता हूँ सभी चीज़ों को, ठीक है। मैंने क्या किया, यहाँ पर एक यहाँ पर ड्रॉ कर लिया कुछ भी एक सिलेक्शन, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ एक, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक एलिप्स सर्कल ड्रॉ कर लिया है। उसके बाद क्या करना है, अगर मैं यहाँ पे ब्रश का यूज़ करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैंने क्या किया, यहाँ पे ब्रश का ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्ट किया और इसके बाद ब्रश का साइज इंक्रीज किया। आप ब्रश का साइज यहाँ से भी इंक्रीज कर सकते हो और वही सभी ऑप्शंस आपको यहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद भी मिल जाएंगे। मैंने क्या किया, साइज इंक्रीज कर दिया जितना मेरे को चाहिए और उसके बाद मैं यहाँ पे करता हूँ, इसको हटाता हूँ, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पे ड्रॉ करना स्टार्ट करता हूँ। एक मिनट, एक और चीज़ है, यहाँ पे मैं जो ओपेसिटी वगैरह थी मैं इसको नॉर्मल कर देता हूँ, जैसे कि नॉर्मली होती है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट होती है आपकी ओपेसिटी। मैं इसको यहाँ पे नॉर्मल कर देता हूँ और यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ कलर ब्लैक, ठीक है। अब मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे यूज़ हो रहा है। एक और चीज़, मैं यहाँ पे इसका सॉफ्टनेस भी इंक्रीज कर देता हूँ, ठीक है, हार्डनेस को डिक्रीज करते हैं इस तरीके से, क्लियर। तो कुछ इस तरीके से ये अप्लाई हो रहा है, क्लियर। लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये जो ये चीज़ अप्लाई हो रही है एकदम से, यहाँ पे अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ ये कलर इसने अप्लाई कर दिया। मैं चाहता हूँ जो अमाउंट इसका यहाँ पर अप्लाई हो रहा है वो धीरे धीरे अप्लाई हो, मतलब अगर मैं ब्रश को यूज़ कर रहा हूँ तो वो धीरे धीरे अप्लाई होना चाहिए, ना कि इंस्टेंट, ठीक है। तो उस केस में हम यहाँ करते हैं, फ्लो जो है ना, फ्लो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट रहता है बाय डिफॉल्ट, मैं इसको कम कर देता हूँ। मैंने यहाँ पे कर दिया इसको कुछ ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। मैं यहाँ पे हटाता हूँ इन सभी चीज़ों को। फ्लो अब मेरा ट्वेंटी परसेंट है, that means अब ये धीरे धीरे इस तरीके से वर्क करेगा, ठीक है। साइज में थोड़ा सा और इंक्रीज करता हूँ, कुछ इतना, ठीक है, और कुछ इस तरीके का शेड आपको देखने को मिलेगा। मैं कंट्रोल जेड करता हूँ और कुछ ओके। सो कहने का मतलब ये है कि आपको जिस भी पोर्शन में डार्कर फील करना है आप उस तरीके से अपनी मर्जी से यहाँ पर उतना पोर्शन वो डार्क कर सकते हो बहुत ही ईजिली। जितना पोर्शन आपको लाइट रखना है आप लाइट रख सकते हो, जितना पोर्शन आपको डार्क रखना है आप डार्क रख सकते हो। तो काफ़ी कूल इफेक्ट्स आप यहाँ पे इसके थ्रू भी अप्लाई कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर अप्लाई किया है, कंट्रोल डी करता हूँ और कुछ इस तरीके से, क्लियर। तो ये होता है यहाँ पर फ्लो का यहाँ पर इंपॉर्टेंस। ओके, सो अगर आपको क्विकली यहाँ पर कुछ भी आपका जो ब्रश का साइज है वो इंक्रीज या डिक्रीज करना है, आप क्या कर सकते हो, या तो आप यहाँ पे जा सकते हो, ठीक है, जैसे कि मैंने मैं अभी बताया, या आप यहाँ पे राइट क्लिक कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पर, मैं कंट्रोल जेड करता हूँ इसको बताने के लिए, या फिर आप यहाँ पे कीबोर्ड के अंदर यहाँ पे जो इस तरीके के रेक्टेंगुलर या फिर आप स्क्वायर ब्रैकेट्स बोल सकते हो उसका यूज कर सकते हो इंक्रीज करने के लिए ये वाला और डिक्रीज करने के लिए ये वाला, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप यहाँ पे इंक्रीज या डिक्रीज अपने यहाँ पर ब्रश के साइज को कर सकते हो। एक और चीज़ यहाँ पे अगर आप कुछ ड्रॉ कर रहे हो, फॉर एग्जांपल मैं इसको डिक्रीज करता हूँ थोड़ा सा, आप कुछ ड्रॉ कर रहे हो और आप चाहते हो एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना, ठीक है। अब बिना माउस के तो यहाँ पर इस तरीके से वर्क करेगा, सॉरी माउस के साथ तो इस तरीके से वर्क करेगा, लेकिन आप चाहते हो स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करना, तो उस केस में आप क्या करो, यहाँ पर शिफ्ट प्रेस करने के बाद उस चीज को ड्रॉ करो, ठीक है। तो वो क्या करेगा, सिंपल एक यहाँ पे मैंने शिफ्ट छोड़ दिया था, तो यहाँ पर क्या करेगा वो एकदम स्ट्रेट यहाँ पर हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल लाइंस आप यहाँ पे ड्रॉ करने का आपको यहाँ पे ऑप्शन देगा, ठीक है। यहाँ पे कंट्रोल जेड करता हूँ, यहाँ पे जेड किया, अगेन शिफ्ट प्रेस किया और उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से मैं ड्रॉ करता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे स्ट्रेट लाइंस ड्रॉ कर सकते हो। एक और चीज, अगर यहाँ पे अगर आप चाहते हो यहाँ पर आ, इस तरीके से कुछ ड्रॉ करना, ठीक है, इस एंगुलर शेप में ड्रॉ करना या फिर किसी भी कस्टम एंगुलर शेप में ड्रॉ करना, इस वे में ड्रॉ करना, ठीक है, या तो इस तरीके से या तो इस तरीके से, लेकिन स्ट्रेट लाइंस पे, ठीक है। मतलब आपका कस्टम एंगल है लेकिन आप यहाँ पे चाहते हो स्ट्रेट लाइंस ड्रॉ हो, तो इसके लिए आपके पास एक ऑप्शन रहता है। आप क्या करो, एक क्लिक कर दो जहां से आपको लाइन ड्रॉ करना स्टार्ट करना है और जहां तक ड्रॉ करना है आपको वहां तक जाने के बाद कर्सर रखने के बाद शिफ्ट प्रेस करो और एक क्लिक वहां पे भी कर दो। Then again move करो, shift click, move, shift, shift press नहीं किया, शिफ्ट क्लिक, यहाँ पे मैंने शिफ्ट छोड़ दिया, शिफ्ट क्लिक किया और ओके, यहाँ पे मैं बीच में मैंने शिफ्ट छोड़ दिया, उसकी वजह से ये प्रोसेस खराब हो गया बीच में, ठीक है। अदरवाइज इस तरीके से आप इजीली कर सकते हो। क्लिक किया, मूव किया, शिफ्ट प्रेस किया और यहाँ पे सिंपल अगेन क्लिक कर दिया। तो इस तरीके से आप, आप मल्टीपल स्ट्रेट लाइंस भी ड्रॉ कर सकते हो। तो बेसिकली इतनी ही चीज़ें होती हैं यहाँ पे आपके ब्रश के अंदर। आप भी इस तरीके से यूज़ करें और यहाँ पे आ, इसकी प्रैक्टिस करें यहाँ पे घर पे भी, ठीक है। तो फिलहाल अभी इस वीडियो के लिए फिलहाल अभी इतना ही, बाकी हम आने वाली वीडियोस में और भी टूल्स कवर करेंगे।